हेलो हेलो एवरीवन, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूजफुल टिप्स लेकर आई हूँ, जिनसे आपका काम बहुत ही आसान हो जाएगा और आपको काफ़ी सुविधा होगी और आपका काफ़ी सारा पैसा भी बचेगा। तो आज मेरी पहली टिप कुछ ऐसे है, जैसे कि ये अपना मैसर होता है ना तो मैसर तो लगभग सभी के घर में आजकल होते ही हैं, एक ना एक मैसर होता ही है। तो हम क्या करेंगे, जैसे हमारे पास चम्मच स्टैंड नहीं है तो हम इस पुराने मैसर का उपयोग करेंगे इस चम्मच स्टैंड के लिए, ठीक है। तो इसमें हम है ना, देखिए आप, इसके होल जो है ना, इनमें मैं चम्मच एक एक करके फंसा दूँगी। आप देखते जाइए, बहुत अच्छा आपके लिए ये टूल साबित होने वाला, बहुत ही मस्त बनेगा ये चम्मच का स्टैंड और ये इससे आपको काफ़ी हेल्प भी हो जाएगी। तो मैंने इसमें सारी चम्मच इसमें लगा दी हैं और देखने में भी काफ़ी सुंदर लग रहा है और हमारा इस तरीके से ये मैसर भी उपयोग में आ जाएगा और हमारी चम्मच भी इधर उधर फैली नहीं रहेंगी। देख सकते हो आप, मैं टांग के भी दिखाऊंगी अभी। और देखिए हर मतलब चम्मच आ गई, अभी इसमें थोड़ा स्पेस है और भी चम्मच इसमें बन जाएंगी। जैसे कि आपको दिख रहा है ना खाली स्पेस, इसमें आराम से काफ़ी सारी चम्मचें आ जाती हैं। तो अब आपको चम्मच स्टैंड अलग से भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी बिल्कुल भी। अब मैं आपको इसको हैंग करके दिखाती हूँ। देखिए तो मैंने इसको इस पर हैंग कर दिया है, तो आपको चम्मच निकालने में भी काफ़ी आसानी होगी। देखिए मैंने चम्मच कैसे निकाली आसानी से। तो क्या है ना, जैसे कि ये ब्लाउज है, इस ब्लाउज के लेके ही ये मेरी अगली टिप है। तो क्या होता है, जैसे कि हम ब्लाउज वगैरह धुलते हैं ना वॉशिंग मशीन में, ठीक है, साड़ियों के साथ, तो क्या होता है, इसके ये जो हुक है ना, इनमें क्या है ना, वो उलझ जाते हैं और कपड़े, ठीक है, कपड़े भी उलझ जाते हैं, जिससे कि हुक भी ख़राब हो जाता है। और जिस कपड़े में ये हुक उलझते हैं तो वो वाला कपड़ा भी ख़राब हो जाता है। तो हम ऐसा क्या करें कि हमारे हुक ब्लाउज के बिल्कुल भी दूसरे कपड़े में ना उलझें। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको कर लेंगे हम साइड से फोल्ड। पहले मैंने एक पलट लगा दी है, अब मैं इसको साइड से कर रही हूँ फोल्ड। आप देखते जाइए मैं किस तरीके से कर रही हूँ। तो मैंने देखिए इस ब्लाउज पे ये हुक वाला जो हिस्सा है, इसको मैंने अच्छे से कर लिया है फोल्ड। अब इसके लिए मैं लूँगी एक रबड़, ठीक है। तो मैं अब इसके लिए रबड़ ले रही हूँ। तो ये देखिए मैंने रबड़ ले ली है और अब इस रबड़ को मैं इसमें लगा दूंगी, ठीक है। तो अच्छे से टाइट कर दीजिए और आपका हुक वाला हिस्सा बिल्कुल पैक हो चुका है और अब आपके कपड़े किसी में भी नहीं उलझेंगे। देखिए मैंने किस तरीके से रबड़ लगाई है, आप देख सकते हो हुक वाला हिस्सा बिल्कुल पैक है, बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है। आप इसको अब आराम से वॉशिंग मशीन में डालकर धोइए, कितने भी कपड़ों के साथ धोइए, आपका ब्लाउज भी बिल्कुल भी नहीं उलझेगा दूसरे कपड़ों में।
जो हम ये टिफ़िन बॉक्स बच्चों के लिए इसमें सिल्वर कॉल में खाना पैक करते तो आज आपके लिए ये बची हुई सिल्वर कॉल जिसमें हमने खाना पैक किया, ये आज आपके लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। आप वीडियो ज़रा सा भी स्किप नहीं करें। तो इसका हम क्या करेंगे, इसका हम उपयोग करेंगे कैंची के लिए। आप देख सकते हो हमारी कैंची कितनी गंदी हो चुकी है, इसमें चारों तरफ से जंग लग चुकी है, अंदर भी और बाहर भी। तो आज हम इस कैंची को इसी सिल्वर कॉल से क्लीन करेंगे और इसकी धार भी हम पैनी करेंगे, ठीक है। तो मैंने सिल्वर कॉल ले ली है और इसको अब मैं अच्छे से इस पर रगड़ूंगी। हाँ, थोड़ी मेहनत लगेगी और आपकी कैंची एकदम न्यू हो जाएगी, यकीन मानिए, और आपके पैसे भी खर्च नहीं होंगे। आजकल अगर हम कैंची पर धार रखवाते या कैंची की सफाई कराते हैं तो सौ रुपये आराम से लग जाएंगे। आपके इसमें बिल्कुल भी पैसे नहीं लगेंगे, आप घर पे ही अपनी कैंची को एकदम क्लीन कर लेंगी। देखिए मैं कैसे कर रही हूँ। तो देखिए मैंने एक साइड से इस कैंची को क्लीन कर दिया है और अब मैं इसको अंदर की तरफ से क्लीन करूँगी, ठीक है। और जो भी चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करना। और आपके लिए बहुत ही यूजफुल ये टिप्स एंड ट्रिक्स और hacks हैं, मैं आपके लिए बहुत ही मेहनत करके ये वीडियो लाती हूँ। तो देखिए मैंने कैंची क्लीन कर दी है, अब इसकी मैं धार वाले हिस्सों पर भी इसी सिल्वर कॉल को रगड़ूंगी। तो इसको अच्छे से रगड़ना है क्योंकि कैंची की नोक वगैरह आपके हाथ में न चुभ जाए। तो देखिए कैंची हमारी हो गई है एकदम न्यू, आप देख सकते हो कितनी गंदी कैंची थी, एकदम से साफ़ हो गई, अंदर भी हो गई है। और इसको मैं अभी आपको कुछ कट करके भी इसकी सिल्वर कॉल के ही पीस दिखाऊंगी। देखो मैंने कितना रगड़ा इसको कि इसका जो भी गंदगी था ना हाथ पे लग चुका है। आपको दिख रहा है कि मैंने कैंची में वाकई में मेहनत तो थोड़ी लगती है, लेकिन आपका काम हो जाता है आसानी से। और इसकी धार भी पैनी हो गई है कैंची की, मैंने आपको कट करके दिखाया। तो इस तरीके से आप भी अपनी कैंची को क्लीन कर सकते हो, न्यू कर सकते हो और आपको पैसे खर्च करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो आपके लिए बहुत ही उपयोगी टिप होगी ये और आपको पसंद भी आई होगी। हम हम क्या है ना, ये हल्दी है, हल्दी हम खाने में ही नहीं बहुत चीज़ों में भी उपयोग करते हो। ये हल्दी हमारे लिए बहुत लाभकारी होती है। तो आज हम हल्दी का उपयोग करेंगे पौधों में। तो क्या होता है, इसमें एंटीबैक्टीरिया होते हैं जो कि हमारे लिए मतलब पौधों में ये कीटनाशक का उपयोग करती है। हमारे भी चोट वगैरह लग जाती है तो हम हल्दी का लेप चोट पर करते हैं तो ये मतलब इससे चोट वगैरह ठीक हो जाती है। इसी तरीके से पौधे हैं, जितने भी इसमें कीटनाशक जीवाणु होंगे वो इस हल्दी के थ्रू सभी कीटाणु मर जाएंगे। और आप देख सकते हो मैंने कनेर के पौधे में हल्दी डाली थी तो हमारा पौधा इतना ग्रो किया है कि उसमें फ्लावर भी काफ़ी सुंदर है। आपके पौधों में भी इसी तरीके से फ्लावर बहुत सुंदर आएंगे। आप एक बार ट्राई करके ज़रूर देखें, मेरा आजमाया हुआ ट्रिक है और आपको बहुत ही पसंद आएगा। देखिए हमारे मनी प्लांट की पहले क्या हालत हो गई थी, मैं दिखाती हूँ। फिर भी इसमें कुछ चीज़ें हैं जैसे कि सूख गई थी, जो मेरी ये डाली सूखी दिख रही है ना मनी प्लांट की, ये सूख गई थी। तो मैंने इसमें पहले हल्दी का उपयोग किया था, आज मैं इसमें दूसरी बार कर रही हूँ। तो मैंने कहा आपके साथ में इस वीडियो को क्यों ना शेयर किया जाए, इससे आपको भी काफ़ी हेल्प होगी पौधों पौधों को ग्रो करने में। तो आपको ये वाली भी टिप बहुत ही पसंद आई होंगी, आपके पौधे वाकई में ग्रो करेंगे, एक बार यकीन करके ज़रूर कीजिए। और जैसे कि ये दलिया का पैकेट है, आपके घर में अगर इस तरीके के पैकेट है, आज से उन पैकेट को बिल्कुल भी मत फेंकिए। ये पैकेट भी आपके लिए बहुत ही उपयोगी होने वाले हैं। देख सकते हो आप, इस तरह के पैकेट अगर आपके पास हैं तो बिल्कुल भी मत फेंकना। आज हम इनका उपयोग बहुत ही अच्छा करेंगे। और क्या है ना, जैसे कि हमारे घर में सब्जी वगैरह आती हैं, जैसे कि ये मिर्ची है, धनिया है या और भी ग्रीन वेजिटेबल जो भी सब्जियाँ आती हैं, हम इनको इस पैकेटों में रख सकते हैं, क्योंकि ये है ना एयर टाइट पैकेट हैं। तो मैंने इसमें ग्रीन मिर्ची मतलब हरी मिर्ची रख रही हूँ, आप देख लीजिए। इसमें यकीन मानिए आपके 10-15 तन दिन तक बिल्कुल भी मिर्ची ख़राब नहीं होगी, क्योंकि ये हमारे आजमाए हुए ट्रिक हैं। आई होप आपको ये वाले ट्रिक भी बहुत पसंद आए होंगे, लेकिन इसको आप एक बार यूज करके ज़रूर देखिए। अगर आपके घर में इस तरीके के पैकेट हैं तो बिल्कुल भी मत फेंकना, क्योंकि ये पैकेट आपके लिए बहुत ही यूजफुल हैं। तो इसमें मैंने मिर्ची रख दी है और इसको अच्छे से मतलब अपन को वो करना है, जिससे इसकी ये सील है ना जिप वाली, वो बंद हो जाए। तो इस तरीके से आप भी सब्जियों को स्टोर करके फ्रिज में रख सकते हो और आपका स्पेस भी काफ़ी बचेगा, फ्रिज में जगह भी नहीं घिरेगी, क्योंकि ये अपन पैकेट के ऊपर पैकेट रख देंगे तो आपका काफ़ी स्पेस फ्रिज में बना रहेगा। तो आपको ये वाली ट्रिक काफ़ी पसंद आई होंगी। आपको कौन सी टिप पसंद आई आप ज़रूर कमेंट करके बताना।